नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका चैनल chemist advice में। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको विटामिन ई के capsule Evion के बारे में जानकारी देंगे। Evion capsule 200 पावर, 400 पावर और 600 पावर में आते हैं। 200 पावर लाल रंग के, 400 पावर हरे रंग के और 600 पावर पीले रंग के होते हैं। इन capsule के पावर्स का उपयोग आप अपनी आवश्यकता अनुसार कर सकते हैं। दोस्तों, Evion capsule के बारे में जानकारी देने से पहले हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि आपने अगर चैनल हमारा अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, ताकि फ्यूचर में जो भी हम वीडियोस डालें उसकी जानकारी आपको मिलती रहे। तो आइए दोस्तों, जानते हैं Evion capsule के बारे में। Evion 400 capsule Merck pharmaceuticals द्वारा निर्मित एक फैट में घुलनशील विटामिन है, जो शरीर में होने वाले विटामिन ई की कमी का दौरान इस्तेमाल की जाती है। इसके अलावा यह बालों को गिरने से रोकने के लिए भी इस्तेमाल किया जा सकता है। इसके एक स्ट्रिप में 10 capsule होते हैं। आइए इस ड्रग के बारे में और अधिक विस्तार से बात करते हैं। Evion 400 capsule कहाँ इस्तेमाल होता है, कैसे काम करता है और Evion 400 capsule के क्या side effects होते हैं। Evion 400 capsule का उपयोग। Evion 400 capsule vitamin E की कमी में इस्तेमाल होने वाली दवा है। आइए जानते हैं कि इस ड्रग का इस्तेमाल और किन किन समस्याओं के लिए किया जा सकता है। इसे आप मांसपेशियों के दर्द में, सीने के दर्द में, डाइटरी सप्लीमेंट के रूप में, बालों के झड़ने आदि में इस्तेमाल कर सकते हैं। आइए दोस्तों, अब जान लेते हैं Evion 400 capsule का side effects. Evion 400 capsule का इस्तेमाल करने से आपको कई सारे side effect हो सकते हैं, लेकिन ये side effects आपको हमेशा महसूस नहीं होंगे। जब भी आपको नीचे बताए गए side effects महसूस हो तो आप डॉक्टर से संपर्क करें। इसके इस्तेमाल से आपको पेट में खिंचाव, यूरिन में क्रिएटिनिन का बढ़ना, लूज मोशन होना, सिर दर्द इत्यादि हो सकता है। आइए दोस्तों, अब जान लेते हैं Evion 400 capsule में क्या मिला हुआ है। दोस्तों, Evion 400 capsule में विटामिन ई मिला हुआ रहता है। आइए दोस्तों, अब जान लेते हैं Evion 400 capsule कैसे काम करता है। Evion 400 capsule एक फैट में घुलनशील विटामिन होता है जो फ्री रेडिकल से क्रिया करता है और उन्हें बनने से रोकता है, जो कि सेल्स के ऑक्सीडेटिव डैमेज के लिए जिम्मेदार होते हैं।
आइए दोस्तों, अब जान लेते हैं evion capsule खाने से पहले क्या सावधानियां बरतनी चाहिए। अगर आप लीवर या किडनी संबंधित किसी समस्या से ग्रसित हैं तो इस ड्रग का इस्तेमाल करने से पहले डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। स्तनपान के समय इस ड्रग का इस्तेमाल करने से पहले डॉक्टर से सलाह ज़रूर लें। अगर आपको विटामिन के की कमी है तो evion 400 capsule का इस्तेमाल करने से पहले डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। प्रेगनेंसी के दौरान इसका इस्तेमाल करने से डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। विटामिन ई capsule बालों के झड़ने में इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन बेहतर यह होगा कि आप इसके लिए एक बार डॉक्टर से सलाह ज़रूर ले लें। आइए दोस्तों, अब जान लेते हैं evion capsule को किस प्रकार लेना चाहिए। वैसे तो आप विटामिन ई capsule को रोज़ाना एक बार इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन अगर डॉक्टर के सलाह से आधार पर इस्तेमाल करें तो ज़्यादा बेहतर होगा। तो दोस्तों, ये थी जानकारी evion capsule के बारे में। जाने से पहले हम आपसे बस यही रिक्वेस्ट करेंगे कि प्लीज़ अगर आपने हमारे चैनल पर सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, ताकि फ्यूचर्स में हम जो भी वीडियोस डालें उसकी जानकारी आपको मिलती रहे। आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।